कानपुर दिहात में जोड़ार बारिश का कहर देखने को मिला है कच्छे मकान गिरने से दो लोग की मौत हो गई अकाशी अबिजली गिरने से एक की मौत होई दो लोग ठुल से है भोकिनी पूर्थाना शेत्र में अलग अलग जगों पर हाथसा हुआ है मितकों के परिजनों के को मिलेगा पाँच पाँच लाख रुपए मुवाज़ा प्रशासने की लोगों से सतर्क रहने की अपील तो कानपूर देहाद में जोरदार बारिश होती है और बारिश का कहर हर जगह देखने को मिलता है अकाशी ये बिजली गिरती है जिसकी वज़ए से लोगों की मौत हो जाती है और ऐसा कहा जारा है प्रशासन की तरफ से कि जिन भी मितकों की जो परिवार है उनको 5-5 लाख रुपए का मुवाज़ा भी दिया जाएगा और ऐसे में प्रशासन की तरफ से लोगों को सतक रहने की भी अपील की जा रही है अकाशी ये बिजली गिरने से मातम पसरा हुआ है कई लोगों की मौत हो गई है तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि इस तरीके से रेस्क्यू आपरेशन जारी है गाउवाले रेस्क्यू करने में जुटे हुए है और प्रशासन की तरफ से ये आश्वासन दिया गया है कि मित्रकों के परिवार को 5-5 लाख रुपे दिये जाएंगे भोगनी पूर्थाना शेत्र के में अलग-अलग जगों पर आकाशी ये बिजली गिरी है बारिश का कहर देखने को मिला और उसकी वज़े से कई जाने गई है और अब प्रशासन मुआवजा देने की बात कह रही है और साथी साथ लोगों से सेफ रहने की भी अपील कर रही है खबर गोंडा से है जहाँ पर जिला प्रशासन अवैद कबजेदारों पर लगातार बुल्डोजर की कारिवाई करने में जुटा हुआ है जससे अवैद कबजेदारों और भू माफियाओं में हड कंप मचा हुआ है करनल गंज तहसील शेत्र में तालाब की जमीन पर अवैद तरीके से कबजा किये गए ग्यारा मकानों पर बुल्डोजर से कारिवाई की गई है साथ ही अन्य कबजेदारों पर प्रशासन ने 3,48,000 का जुर्माना लगाया है साथ ही FIR भी दर्ज कर दी गई है तो लगातार पीले पंजे का कहर देखने को मिल रहा है भू माफिया पर पीले पंजे का प्रहार हो रहा है बुल्डोजर की कारिवाई हो रही है अवैद कबजे पर प्रशासन का बुल्डोजर चल रहा है बुल्डोजर की कारवाई से भू मावियाओं में हडकंप मचा हुआ है बाकपप में तीनद्वे और शावक को देखने से लोगों में हडकंप मच गया मंदर में शधालवों को देख दीवार फांद कर भाग गया शावक और तेनद्वा और शावक का वीडियो सोचल मीडिया पर वारल हो रहा है बमनौली गाउं के जंगल में दिखा तेनद्वा तेनद्वा दिखने से दहशत में है ग्रामेंड वन विभाग को दी सूचना तो तेनद्वा दिखने से लोगों में हडकंप मच गया मंदर के पास ये तेंद्वा दिखा जो दीवार फांग कर लोगों को देखने के बाद भाग गया मंदर में शर्धालों ने तेंद्वा को देखा जिसके बाद लोगों में हरकम मज गया और उसके बाद उन शर्धालों को देखकर दीवार फांग कर खाग गया ते इंदुए का शावब